हेलो एवरीवन, ये हमारी book BHDC-134 हिन्दी गद्य साहित्य। आज हम इसकी इकाई नंबर दो करेंगे, जिसका नाम है हिन्दी गद्य की विधाएँ, जिनके बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे। उससे पहले हम थोड़ा बहुत इसके बारे में जान लेते हैं कि हिंदी गद्य की कौन कौन सी विधाएँ होती हैं, फिर हम उनको एक एक करके अच्छे से पढ़ेंगे। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस वाले इस वाले चैप्टर में से कैसे हमारे क्वेश्चंस आएँगे। जैसे ये है टॉपिक नाटक है, जैसे नाटक और कहानी पूछ लेंगे, नाटक और कहानी के बारे में लिखिए, मतलब इस टाइप से क्वेश्चन आएँगे। जैसे उपन्यास के बारे में पूछ लिया, लघु कथा के बारे में पूछ लिया, इस टाइप से क्वेश्चन आएँगे। तो हमको इन शॉर्ट में इनके बारे में बस पता होना चाहिए, ताकि हम बना बना के हम उसके बारे में अच्छे से लिख सकें, हम उसको अच्छे से डिस्क्राइब कर सकें। तो इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा मतलब हर हर चीज़ के बारे में लिखा है, जितनी भी विधाएँ हैं उन सब के बारे में। तो आइए देखते हैं। हिंदी गद्य की अनेक विधाएँ हैं, जैसे नाटक, उपन्यास, कहानी। इनमें से प्रत्येक विधा अलग प्रकार के लेखन की मांग करती है। मतलब जितनी भी विधाएँ हैं, जितने भी प्रकार हैं, हर हर एक में लेखन अलग तरीके से होता है। एक एक की लेखन शैली दूसरे से भिन्न होती है। कहने का मतलब क्या है, जो जैसे कहानी है, कहानी की लेखन शैली उपन्यास से भिन्न होगी और उपन्यास की लेखन शैली नाटक से भिन्न होगी। मतलब सभी की लेखन शैली एक दूसरे से अलग होती है, एक दूसरे से डिफरेंट होती है। सबसे पहले हम देखते हैं नाटक के बारे में। नाटक अत्यंत प्राचीन विधा है, सबसे पुरानी विधा है नाटक। नाटक दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है। मतलब नाटक कौन से काव्य के अंदर अंतर्गत आता है? दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है। किसी भी नाटक में तत्वों का होना अनिवार्य है, जो इस प्रकार है। मतलब कोई भी नाटक हो उसमें तत्व जरूर होते हैं, उसके एलिमेंट्स ऐसे ही नाटक में भी हैं, जिसमें कि फर्स्ट क्या है, कथा वस्तु की स्टोरी क्या है, ये चीज़ होती है। सेकंड, पात्र या चरित्र चित्रण, मतलब कैरेक्टर के बारे में बात करते हैं। तीसरा क्या है, देश काल या परिवेश, कि किस मतलब क्या देश काल है, क्या वहाँ का परिवेश है जहाँ के बारे में लिख रहे हैं। फोर्थ, संवाद और भाषा, भाषा कैसी यूज़ की गई है, संवाद किन किन पात्रों के बीच हुआ है, इसमें ये वाली बात आ जाती है। नंबर पाँच, पाँच क्या है, शैली, कौन सी शैली में लिखी गई है, वर्णनात्मक शैली में, व्यंग्यात्मक शैली में, इस टाइप से होता है।
नंबर छः क्या है? उद्देश्य या प्रतिपाद्य। उद्देश्य क्या है इस नाटक का और इसका मूल्यांकन करें तो इसका मेन भाव क्या है, ये चीज़ होती है प्रतिपाद्य। और नंबर सात क्या है? अभिनेता, मतलब कैसे एक्टिंग की गई है, क्या अभिनय किया गया, ये चीज़ होती है। इसके अलावा नाटक का वर्गीकरण देखिए, इस वाले टॉपिक में हमको चार टाइप्स बता रखे हैं नाटक के। फर्स्ट रेडियो नाटक, सेकंड टेलीविज़न नाटक, थर्ड नुक्कड़ नाटक, फोर्थ एकांकी नाटक। ये चार टाइप हमको नाटक के बता रखे हैं, इनको हमने अच्छे से देख लिया है। तो मतलब हमारा ये था नाटक। नाटक सबसे प्राचीन प्राचीन विधा है और यह दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है। इसमें इसके कुछ तत्व होते हैं जैसे कथावस्तु, चरित्र चित्रण, देशकाल या परिवेश, भाषा, शैली, उद्देश्य, अभिनेता, ये इसके कुछ एलिमेंट्स होते हैं, तत्व होते हैं। इसके अलावा नाटक का हम देखते हैं वर्गीकरण तो चार टाइप हैं, रेडियो नाटक, टेलीविज़न नाटक, नुक्कड़ नाटक, एकांकी नाटक। ये हो गया हमारे नाटक के बारे में। हम देखते हैं उपन्यास के बारे में। साहित्य की सबसे लोकप्रिय विधा कौन सी है? उपन्यास विधा साहित्य की सबसे लोकप्रिय विधा है। उपन्यास में मानव जीवन का व्यापक चित्रण किया जा सकता है। उपन्यास विधा का प्रारंभ भारतेंदु युग से पूर्व ही हो चुका था। तो जब भारतेंदु युग आया उससे पहले ही उपन्यास विधा आ चुकी थी। उपन्यास के तत्व की बात करते हैं हम, मोस्टली इनके तत्व सेम होते हैं। जैसे नंबर वन क्या है? कथावस्तु। नंबर सेकंड चरित्र चित्रण, परिवेश, संरचना शिल्प, प्रतिपाद्य। मतलब ये चीज़ हैं, ये तत्व हैं उपन्यास के। तो उपन्यास के बारे में हम इतना लिख दें। इसके अलावा हम अपने आप से मतलब हम इस जो मैंने लिखे हैं पॉइंट्स में, इनकी हेल्प से आप इसको अच्छे से लिख सकते हो आराम से एट या टेन नंबर के क्वेश्चन में। आगे है नंबर थर्ड इज़ कहानी। उपन्यास की ही तरह कहानी भी एक लोकप्रिय विधा है। आधुनिक हिंदी कहानी पर पश्चिम का प्रभाव दिखाई देता है। कहानी आकार में छोटी होती है। कहानी के तत्व कथावस्तु, चरित्र चित्रण, परिवेश, संरचना शिल्प, प्रतिपाद्य, ये इसके कहानी के तत्व हैं। कहानी आकार में छोटी होती है, उपन्यास इससे बड़ा होता है। तो हम बात करते हैं कहानी से लोकप्रिय ज़्यादा उपन्यास हैं। ये इसके तत्व हैं कथावस्तु, चरित्र चित्रण, परिवेश, संरचना शिल्प, प्रतिपाद्य। बात करते हैं लघु कथा की। गद्य साहित्य के अनेक रूपों में लघु कथा भी एक है। लघु कथा आकार में कहानी से भी छोटी होती है, मतलब कहानी से भी छोटी लघु कथा होती है। लघु कथा हिंदी साहित्य की आधुनिक विधा है। कैसी विधा है? आधुनिक विधा है लघु कथा।
लघुता लघु कथा की एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि ये छोटी होती है, ये इसकी एक विशेषता है, ये इसकी एक क्वालिटी है। लघु कथा में घटना विहीनता और विवरणहीनता के गुण पाए जाते हैं। मतलब कि इसमें किसी भी बात का विवरण नहीं किया जाता। इस वाली लघु कथा में किसी चीज़ को हम डिस्क्राइब नहीं करते। तो इन शॉर्टली लघु कथा है तो तो ऑब्वियस सी बात है कि कि हम कम लिखेंगे, थोड़ा लिखेंगे, तो इसलिए उसको लघु कथा कहा जाता है। नंबर फिफ्थ क्या है? निबंध। निबंध का शाब्दिक अर्थ है सवार कर जीना। वह ग्रंथ जिसमें विचारकों को, विचारों को बांधकर प्रस्तुत किया जाता है, उसे निबंध कहते हैं। निबंध के तत्वों की बात करते हैं हम, लेखक के व्यक्तित्व का प्रभाव। नंबर सेकंड, वैचारिक और भावात्मक आधार क्या है। नंबर तीन, भाषा शैली क्या यूज़ की गई है। ये निबंध के तत्व हैं जिनको हम निबंध लिखते टाइम हमको ध्यान में रखना चाहिए। इसके बाद है निबंध के प्रमुख भेद कौन कौन से हैं। नंबर फर्स्ट इज वर्णनात्मक, जिसमें वर्णन किया जाता है। नंबर सेकंड इज विवरणात्मक, जिसमें हम किसी चीज़ को, किसी चीज़ का हम विवरण देते हैं, उसको डिस्क्राइब करते हैं। नंबर थर्ड इज विचारात्मक, जैसे विचारात्मक मतलब जिसका सोच, जिसको लिखने से पहले या लिखने के बाद पढ़, जो जो पढ़ने वाला है वो उसको सोच, उसको पढ़कर कुछ विचार करे, कुछ सोचे, और लिखने वाला भी लिखने से पहले उस पर विचार करके फिर लिखे। फोर्थ इज भाव, भावनात्मक, मतलब इमोशनल निबंध टाइप भी हो सकते हैं जिनमें हम, जिन्हें हम लिख सकते हैं। नंबर सिक्स क्या है? आलोचना। किसी रचना का विवेचन और मूल्यांकन ही समालोचना या आलोचना है। तो किसी भी रचना का, किसी भी राइटिंग का हम उसका मूल्यांकन कर देते हैं, हम उसकी विवेचन कर देते हैं, हम उसको अच्छे से एनालाइज कर देते हैं, तो वही क्या है? आलोचना है या समालोचना है। इसमें रचनाकार की रचना का परीक्षण किया जाता है। तो जो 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 भी राइटिंग है या जो भी रचना की है उसका अच्छे से, उसको अच्छे से देखा जाता है, उसको अच्छे से जा, जांचा जाता है। आलोचना रचना के गुण दोषों को निष्पक्ष रूप से प्रकट करती है। मतलब जो आलोचना है वो रचना के गुण दोष अच्छे से बता देती है कि इसमें क्या क्वालिटी है और इसकी क्या इसकी डिसक्वालिटी है। आलोचना के गुण क्या क्या होते हैं? निष्पक्षता, इसलिए भेदभाव नहीं करती, तर्कपूर्ण संगति मतलब तर्क देती है अपनी हर बात के पीछे, विवेचन विश्लेषण और और इसमें विवेचन और विश्लेषण भी किया जाता है, ये इसका एक गुण है। हम बात करते हैं आलोचना के प्रकार। दो दो प्रकार दे रखे हैं, सैद्धांतिक आलोचना, व्यवहारिक आलोचना। ये दो टाइप दे रखे हैं आलोचना के। ये टॉपिक हमारा हो गया है आलोचना। हम आगे देखते हैं रेखा चित्र।
जब किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु का इस प्रकार वर्णन किया जाए कि पाठक के मन पर उसका हूबहू चित्र बन जाए तो उसे रेखा चित्र कहते हैं। और यह हिंदी साहित्य की नवीन विधा है। ये इजी होता है रेखा चित्र, मतलब कि जब जो लिखने वाला है वो ऐसा वर्णन प्रस्तुत करता है कि पाठक के मन में या पाठक के मस्तिष्क में उसका ऐसा कैसा उसका चित्र बन जाता है, तो वही रेखा चित्र होता है। नंबर एट इज़ संस्मरण। जब लेखक किसी व्यक्ति के स्थान के संबंध में बीती बीती घटना का स्मरण कर उसका वर्णन करता है तो उसे ही संस्मरण कहते हैं। मतलब याद करके कोई चीज़ कहना वही संस्मरण है। यह भी एक नवीन विधा है। कैसी विधा है? ये भी एक नवीन विधा है। बात करते हैं आगे, ये हमारा नंबर नाइन है साहित्य की विधा। नंबर नाइन क्या हमारी आत्मकथा। आत्मकथा मतलब आत्म मतलब खुद की। आत्मकथा व्यक्ति के द्वारा स्वयं के जीवन पर लिखी गई कथा होती है। आत्मकथा अपनी जीवनी अपने जीवन काल में ही लिखता है। तो जो आत्मकथा लिखने वाला है वो अपनी जीवनी अपने आप लिख देता है, अपने जीवन काल में ही लिख देता है। आगे नंबर टेन क्या है हमारी जीवनी। जो जीवनी है उसको कोई दूसरा व्यक्ति लिखता है। जब कोई व्यक्ति किसी विशेष के जीवन पर लिखता है तो उसे जीवनी कहते हैं। जीवनी का संबंध अन्य व्यक्ति से होता है, मतलब कोई दूसरा व्यक्ति किसी दूसरे के बारे में लिखता है, वही होती है जीवनी। नंबर इलेवेंथ इज़ यात्राव्रत या यात्रा वृत्तांत। जब लेखक अपनी यात्रा के दौरान देखे गए स्थानों का वर्णन करता है तो उसे यात्रा वृत्तांत कहते हैं। लेखक जिस स्थान का वर्णन करता है उससे उसका जुड़ाव भी होता है या उससे उसका लगाव भी होता है। नंबर ट्वेल्थ क्या है? रिपोर्ताज या रिपोर्ट। रिपोर्ट के साहित्यिक एवं कलात्मक रूप को हम रिपोर्ताज कह सकते हैं। रिपोर्ताज का उद्देश्य केवल सूचना देना ही नहीं बल्कि आपदाओं के प्रति जागरूक करना भी होता है। ये हो गया, हो गया हमारे, हमने यहाँ पे टोटल बारह सब टॉपिक्स किए हैं। इसके अलावा हम थोड़ा सा एज ए डिफरेंस रूप में देख लेते हैं। जैसे ये है रेखा चित्र और संस्मरण में डिफरेंस। रेखा चित्र क्या होता है? रेखा चित्र किसी व्यक्ति पर आधारित होता है रेखा चित्र, और संस्मरण जो होता है वो किसी घटना पर आधारित होता है। रेखा चित्र में लेखक तटस्थ रूप अपनाता है, मतलब जो लिखना है सिर्फ वही लिखेगा। संस्मरण में लेखक का घटना से निकट संबंध होता है, मतलब इसमें लेखक जो घटना के बारे में बताएगा उसके आस उसके आसपास की बातें भी बता सकता है, बट इसमें जो एक्यूरेट चीज़ है वही बताएगा। रेखा चित्र की शैली चित्रात्मक होती है, बल्कि संस्मरण की शैली वर्णनात्मक एवं विवरणात्मक होती है, क्योंकि संस्मरण में तो विवरण किया जाता है तो इसलिए यहाँ पे विवरणात्मक शैली का यूज़ किया जाता है। और रेखा चित्र में जो लेखक होता है वो वो मतलब अपने शब्दों का यूज़ करके वो एक ना चित्र बना देता है, इसी वजह से यहाँ पे चित्रात्मक शैली का यूज़ किया जाता है।
आगे देखते हैं हम कहानी और उपन्यास में डिफरेंस। कहानी को पढ़ने में कम समय लगता है, उपन्यास को पढ़ने में ज़्यादा समय लगता है। कहानी का क्षेत्र सीमित होता है, उपन्यास का क्षेत्र व्यापक होता है। कहानी में पात्रों की संख्या कम होती है, उपन्यास में पात्रों की संख्या अधिक होती है। ये हो गया हमारा कहानी और उपन्यास में डिफरेंस। आगे हम देखते हैं आत्मकथा और जीवनी में डिफरेंस और कुछ सिमिलरिटीज़। यहाँ पे स्टार्टिंग में सिमिलरिटीज़ दे रखी हैं, जैसे आत्मकथा और जीवनी दोनों ही साहित्य की नई विधाएँ हैं। दोनों ही व्यक्ति विशेष के जीवन की विविध घटनाओं या प्रसंगों के वर्णन की विधा हैं। दोनों ही किसी व्यक्ति के जीवन की विशेषताओं को बताती हैं, घटनाओं को बताती हैं। देखते हैं डिफरेंस। आत्मकथा में लेखक स्वयं अपनी जीवनी प्रस्तुत करता है आत्मकथा में, पर जीवनी में जीवनी किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा लिखी जाती है। आत्मकथा में सब कुछ सत्य पर आश्रित होता है, जबकि जीवनी में जहाँ बहुत बहुत सी बातें अनुमानित रह जाती हैं, मतलब इमेजिनरी बातें भी वहाँ पे लिख दी जाती हैं। ये था हमारा चैप्टर नंबर टू, हिंदी गद्य की विविध विधाएँ, जो हमने कंप्लीट कर लिया है। इसमें हमने टोटल बारह सब टॉपिक्स किए हैं, जिसमें कि फर्स्ट था नाटक, सेकंड था उपन्यास, थर्ड कहानी, फोर्थ लघु कथा, फिफ्थ निबंध, सिक्स्थ आलोचना, सेवन्थ रेखाचित्र, एट्थ संस्मरण, नाइन्थ आत्मकथा, टेंथ जीवनी, इलेवेंथ यात्रा वृत्त, ट्वेल्थ रिपोर्ताज। इसके अलावा हमने डिफरेंस देखा रेखा चित्र और और संस्मरण में, कहानी और उपन्यास में हमने डिफरेंस देखा, और यहाँ पे हमने आत्मकथा और जीवनी में भी कुछ डिफरेंस और कुछ हमने यहाँ पे सिमिलरिटीज़ देखी। तो ये हमारा चैप्टर नंबर टू कंप्लीट हो जाता है। Thank you everyone.